हेलो गुड इवनिंग मैं कुमार अवनीश स्वागत करता हूँ आप सबों का आज इस खास एपिसोड आशीर्वाद मंत्रा सफलता की एक श्रृंखला में। और इसी के साथ आज हमारे मेहमान हैं पवन जी और ये कार्यरत हैं पटना में डबल ए के डबल ए के पद पर। आज इनसे पूछेंगे कई ऐसे सवाल सॉरी आज इनसे पूछेंगे SSC से जुड़े कई सवाल, आज इनसे जानेंगे इनके व्यक्तिगत अनुभवों को, आज इनसे जानेंगे सफलता के सही रास्तों को, जानेंगे इनसे कई सफलता के सूत्र को। सर, पहला सवाल आपसे कि आप आप अपने जीवन में कितने किस किस एग्ज़ाम में बैठे और कहाँ कहाँ कितनी कितनी सफलताएं आपने हासिल की?
मेरा नाम तो जैसा इन्होंने बताया पवन कुमार है। वर्तमान में कार्यालय प्रधान महालेखाकार पटना में कार्यरत सहायक लेखा परीक्षा पदाधिकारी के पोस्ट पे हूँ और ये मेरी तीसरी या चौथी सफलता थी। इसके पहले मेरे इस जीवन की शुरुआत में सबसे पहले मैं मनरेगा से पंचायत रोजगार सेवक के पद से शुरू किया था। उसके बाद मैंने उस जॉब को छोड़ा और फिर मैं दिल्ली मेट्रो में लगभग पाँच साल ज्वाइन किया, कार्यरत रहा। उसके बाद हमारा चयन SSC में, SSC के ऑडिटर में मुंबई हुआ था, फिर सीएचएसएल में भी हुआ था, Railway में भी हुआ। लेकिन एक होम सिकनेस कह सकते हैं कि मैंने फिर अपने घर को चुना। बाकी सारे पोस्ट जो भी मिले थे वो मुझे बाहर मिले थे। और उसके बाद भी हमारा चयन सचिवालय सहायक 2010 वाले बैच में चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर के पद पे भी हुआ था और फिर पटना Railway में टीसी के पोस्ट पे हुआ था। इस तरह से और लगभग 11 से 12 ज्वाइनिंग हमारे पास मतलब मैंने देखा है, लेकिन मैं अभी दो ही तीन अभी जिसमें हूँ इसमें पिछले 2012 से हूँ।
बहुत सर, बहुत सी सफलताएं आपने पाई है और हमें लगता है कि आज हमारे दर्शक जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा लाभान्वित होंगे आपसे और आपसे बहुत सारे अनुभवों को सीखेंगे। आपके जीवन में कई तरह के जो है उतार चढ़ाव तो देखने को मिले ही होंगे जब आप प्रतियोगी जीवन में जीवन में आए होंगे। सर, कोई ऐसा वाकया रहा हो, कोई ऐसी असफलता रही हो जो आपको उदास कर गया हो और कोई ऐसी वाकया जो आपको उदास कर गई हो, अगर कुछ कोई है तो हमें ज़रूर बताएं सर, और हमारे दर्शक ये जानना चाहेंगे सर।
SSC 2010 का ही मैं जब एग्ज़ाम दे रहा था तो मेरा जो ड्रीम था वो अच्छे पद के लिए होना चाहिए था, मुझे ऐसा लग रहा था, और मेरा मार्क्स भी ठीक ठाक था। बट उस दौरान कुछ एग्ज़ामिनेशन के दौरान ही कुछ मेरे साथ एक छोटा सा वाक़या हुआ था कि हमारे सामने एक कैंडिडेट था हमारी तरह, उसने मेरे से एक या दो क्वेश्चन पूछ लिया था और मेरा कंसंट्रेशन लेवल उसकी वजह से थोड़ा डिस्टर्ब हुआ और मैं वो एक से दो नंबर का जो डिफरेंस था वो मेरे रिजल्ट पे दिखा। हम मेरा चयन इंटरव्यू देने के बावजूद भी एक नंबर की वजह से जो भी मेरा ड्रीम पोस्ट था वो उसमें नहीं हो पाया। फाइनली रिज़ल्ट आया तो ऑडिटर में और मुझे पटना मिला।
लेकिन मैं अपने इस पद से उस समय खुश नहीं था, क्योंकि मैं जिस चीज़ को सोच रहा था वो मुझे मिला नहीं और मेरा मेहनत भी उस लेवल का उस समय था, मुझे लग रहा था। तो मुझे उस समय थोड़ी निराशा हुई थी, लेकिन आज उस निराशा के बावजूद मुझे काफ़ी खुशी होती है कि मैं वहाँ से पर पदोन्नति पा करके मैं आज सहायक लेखा परीक्षा पदाधिकारी बना, क्योंकि वहाँ पर डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम होते हैं। मैंने उसे क्रैक किया, उसमें दस चांस होते हैं, लेकिन मैं चार चांस में क्रैक करके 2016 में से अभी सहायक लेखा परीक्षा पदाधिकारी के पद पर कार्यरत हूँ। तो मुझे वो निराशा अब नहीं लगती, उस समय मुझे लगती थी कि मैं जिस चीज़ के लिए बना था या जिस जो मुझे पहुँचना चाहिए वो मैं नहीं पहुँच पाया। कारण जो भी रहा हो, तो व्यक्तिगत जीवन और इस कॉम्पिटिटिव लाइफ में मुझे वहाँ पे लगा था। और फिर उसके बाद जब नेक्स्ट मैंने एग्ज़ाम दिया था, एक और मुझे निराशा हुई थी कि मैं 2011 का SSC जब दे रहा था, मैं लगभग 50 सेट पीटी के लिए बनाया था और मेरा स्कोर भी ठीक ठाक था। जब मैं आके अपने मिलाया, अपने सेट को मिलाया तो लगभग 130 के आसपास मेरा अराउंड आफ्टर नेगेटिव काट वाट के आ रहा था। बट मेरा रिजल्ट जब आया तो मैं उसमें पीटी में फ़ेल कर गया। तो क्यों पता चला कि मेरा टेस्ट फॉर्म नंबर जो है नहीं भरा हुआ था, जिसकी वजह से मुझे ज़ीरो मार्क्स आया। तो ये लगातार दो घटनाएँ हमारे मेरे जीवन में हुई जिससे मैं काफ़ी उदास हुआ था, क्योंकि मैंने काफ़ी मेहनत और काफ़ी सोच रखा था कि मैं और अच्छे पद पे जा सकता हूँ। हालांकि वो सब पार्ट था, लेकिन अब मुझे उन सब बातों का कोई ये नहीं है, क्योंकि मैं अपने घर में हूँ और मैं यही चाहता था कि मैं अपने घर में रह सकूँ और एक अच्छे पोस्ट पे भी हूँ। मतलब SSC का सबसे, जैसा कि अभी आप लोग भी जान रहे होंगे, SSC का सबसे अच्छा पोस्ट लेवल के हिसाब से आप कह सकते हैं, मैं वहाँ पे हूँ। तो मुझे अब वैसी निराशा नहीं लगती, लेकिन उस समय मुझे ये निराशा लगी थी।
बिल्कुल सर, लेकिन आजकल जो छात्र तैयारी में हैं उनसे कई बार ऐसी ऐसा देखने को मिलता है कि बहुत सारे छात्र बार बार असफल हो जाते हैं। बहुत सारे ऐसे एग्ज़ाम हैं जिसमें कि दो नंबर एक नंबर से उनका छूट जाता है और वो काफ़ी उदास हो जाते हैं। ऐसे स्थिति में वो खुद को मोटिवेट कैसे रखें? सर, आपकी सलाह हमारे दर्शकों के लिए महत्वपूर्ण होगी सर।
हम लोग जिस चीज़ की बातें आज कर रहे हैं, कॉम्पिटिटिव लाइफ मतलब सारे जो भी एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं वो सारे ऑब्जेक्टिव होते हैं, और ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम का एक मूल मंत्र होता है कि आप प्रैक्टिस सेट जितना हो सके बनाइए, और मैंने भी वही किया। और मुझे इसके अलावा मुझे दूसरा ऑप्शन नहीं। और रही बात ये निराश होने की, यदि आप सेट बना रहे हैं तो एक एग्ज़ाम में मेरे जैसा, जैसे कि एक एग्ज़ाम में ऐसा हो सकता है, दो एग्ज़ाम में हो सकता है, लेकिन बार बार नहीं हो सकता, क्योंकि आप एग्ज़ाम देके अपने आप को असेसमेंट रोज़ कर रहे हैं। और जब रोज़ करेंगे तो आपके अंदर से कॉन्फिडेंस दिखेगा कि अरे जब मैं यहाँ 80 परसेंट, सेवेंटी परसेंट, सिक्स जो भी सिक्योर कर रहा हूँ तो वहाँ ठीक है 60 नहीं करूँगा, 50 ज़रूर कर लूँगा। तो आजकल के लड़कों में या आजकल के युवाओं में मुझे इस चीज़ की कमी दिखती है। मैं अपने टाइम पे, पता नहीं आपको विश्वास होगा नहीं, मैं चार चार सेट मारता था।
दिन भर मतलब स्टडी करूँ चाहे नहीं करूँ, चार सेट मारना है और उसको जो है कि फिर सॉल्व कर लेना है, जो भी उसमें कमी है, कुछ नया सीखने को मिला तो सीख गया। और हाँ, सेट से निराश नहीं होना चाहिए। सेट में यदि आप कोई क्वेश्चन आप नहीं जानते हैं और वो आपसे छूट गया तो उसमें आपकी कोई गलती नहीं है, वो आपने सीखा है। लेकिन यदि कोई क्वेश्चन आप जान रहे हैं, सपोज कीजिए कि आप जान रहे हैं कि गांधी जी का जन्मदिन दो अक्टूबर को है और क्वेश्चन भी आ गया गांधी जी का जन्मदिन क्या है और आपने वहाँ तीन अक्टूबर मार के आया, ये ब्लंडर है। आप तब निराश होइए कि मैं दो अक्टूबर जान रहा था और मैंने तीन अक्टूबर मारा है। यहाँ पर निराश होना चाहिए और यहाँ पे सोचना चाहिए। जबकि नए क्वेश्चन को यदि आपसे नहीं बना तो उसे निराश नहीं होना है, आप उसको सीखें, आप इस भावना से, इस थिंकिंग से उसको तैयारी कीजिए और अपना सेट दीजिए, देंगे तो उससे आपका सेल्फ असेसमेंट होगा और कॉन्फिडेंस निश्चित रूप से बढ़ेगा। और दूसरा डीमोटिवेशन वाली बात जो करे, एक और फैक्टर है कि आप लोगों का चयन, जब इस लाइन में आप हैं तो आप लोगों का चयन मतलब अपने आसपास की जो दिन आपके दिनचर्या में जो लोग मिल रहे हैं, आप ये ज़रूर देखें कि मुझे कैसे लोगों से मिलना है। आप देख लीजिए कि इनका नेगेटिव अप्रोच है। कई लोग होते हैं आपको अपने अगल बगल में ज़्यादा लोग यही मिलेंगे, अच्छा तैयारी कर रहा है इतना दिन से नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं है। आप वैसे लोगों से दूरी बनाइए और अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, वो खुद आकर के बोलेंगे अरे वाह वेरी गुड। मान के चलिए आप खूब रात रात भर पढ़ रहे हैं और आपका रिजल्ट नहीं कह रहे कुछ नहीं, रात भर जब मोबाइल देखता होगा। लेकिन आप यदि दिन भर खेलिए, दिन भर घूमिए और आप कब पढ़ लिए हो और आपका रिजल्ट होता है यार ये तो बहुत पढ़ता था, तो ये लोगों का प्रायोरिटी चेंज होता है। तो आप ऐसे लोगों जो जिसका पॉजिटिव एटीट्यूड हो वैसे लोगों के साथ ज़्यादा संपर्क रखिए। और ये सबके घर में होता है, मेरे साथ भी हुआ है, ऐसा नहीं है कोई इससे बच पाया हो, ये होता है। लेकिन आप लोगों का जो चयन करें अपने आसपास वो बहुत सोच समझ के करें जब इस फील्ड में है।
जी बिल्कुल सर, सफल होने के लिए सकारात्मक सोच की तो बहुत ज़रूरत होती ही है। और सर एक प्रश्न जो हमारे मन में आता है कि जब हम लोग अपने क्षेत्र में रहते हैं, अपने समाज में रहते हैं, तो वहाँ कई बार हमको सुनने को ये मिलता है कि आजकल नौकरी पाना भगवान मिलने के बराबर हो गया है। सर इससे आप कहाँ तक सहमत हैं?
जब मेरा भी चयन नहीं हुआ था सरकारी नौकरी में तो मैं भी यही सोचता था, निश्चित रूप से ये बिल्कुल सोचते हैं। मैं मतलब क्या कहते हैं कि बच्चों बच्चों में होता था ना, हाथ दिखा करके भाई तुम्हारे किस्मत में नौकरी, तो ये एक रहता था। लेकिन जब मैं इस क्षेत्र में आया तो मुझे नहीं लगा कि नौकरी मिलना और भगवान मिलना दोनों अलग। नौकरी मिलना बहुत आसान है, ये सिर्फ और सिर्फ आप पे डिपेंड करता है, आपके भगवान पे भी डिपेंड नहीं करता है। लोग कहते होंगे नौकरी मिलने के लिए लक लेबर चांस चाहिए, मैं कहता हूँ नहीं, आप इन तीनों को पहले साइड रखिए और कंटिन्यूटी इसमें ऐड कीजिए और कंटिन्यूटी को लक लेबर चांस के सबसे ऊपर रखिए कि पहले कंटिन्यूटी तब लक लेबर चांस। और ऐसे वो लोग कहते हैं जो तैयारी नहीं कर रहे हैं या जो जिन्होंने जॉब के लिए कभी तैयारी ही नहीं की है। आप तैयारी करेंगे निश्चित रूप से सफलता मिलेगी, कोई नहीं रोक सकता है।
आपका चांस एक बार मिस होगा, दो बार मिस होगा। मैंने पहले भी बताया कि आप यदि सेट प्रैक्टिस करें और पॉजिटिव अप्रोच में जो वे है, उस वे में कि जो अब मुझे करना है Railway की तैयारी और मैं पढ़ रहा हूँ UPSC के लिए बुक, ऐसा नहीं है। आप उसके सिलेबस को देखिए और उस डायरेक्शन में आप तैयारी कीजिए, सफलताएँ ज़रूर मिलेंगी। ऐसा हो ही नहीं सकता है कि कोई किसी ने ईमानदारी से कोई काम किया हो और उसकी सफलता ना मिली हो। हो सकता है शॉर्ट टाइम के लिए हो सकता है, लेकिन नहीं, आप यदि लगे रहेंगे तो निश्चित रूप से होंगे। और ये लगता है एक समय तक, लेकिन मैं इस बात से एग्री नहीं करता कि नौकरी मिलना भगवान। आपके सामने जैसा मैंने बताया कि मेरा लगभग दस से ग्यारह सरकारी जॉब में चयन हुआ है, तो इसलिए कम से कम मैं तो नहीं अब मान रहा हूँ, बाकी लोग मान, और मैं अब इसे सुनना भी नहीं चाहता। यदि कोई बोलते भी है तो मुझे अजीब सा लगता है कि ऐसा नहीं है। आपने एक बात और मैं आपकी बातों में जोड़ना चाहूँगा, लोग कहते हैं कि पैसा के बिना नौकरी नहीं होता है, घूस लगता है। मैं आपको बता दूं, मैंने आप अपने इन ग्यारह चयनों में किसी पोस्ट पे एक रुपये भी नहीं दिया हूँ। और दूसरी बात, यदि जो पैसा दे के नौकरी में जाएगा ना, वो किसी एक पद पे रहेगा, वो नौकरी चेंज नहीं कर, क्योंकि उसके बाद दूसरी बार देने के लिए पैसा नहीं होता है। तो इसलिए ऐसे लोगों से बचें।
तो भैया आपने सिलेबस की बात की कि हम लोग को सिलेबस को थोड़ा देखते रहना चाहिए, तो आज आपसे हम SSC से जुड़े सवाल पूछेंगे। ऐसे तो आपने बहुत सारे एग्ज़ाम में सफलता हासिल की है और ये खुशी हुई है आपसे मिलकर, और आपको तो बहुत सारे एग्ज़ाम के अलग-अलग अनुभव भी होंगे, लेकिन आज आपसे हम खासकर SSC के ही जुड़े सवाल पूछेंगे। तो सर सबसे पहले जो आता है कि हम बिहार उत्तर प्रदेश के लोगों के मन में पहला सवाल यही आता है कि हम इंग्लिश कैसे पढ़ें। इंग्लिश के लोग, इंग्लिश को लेकर हमारे मन में एक फोबिया होता है और बहुत सारे छात्र इंग्लिश के कारण ही SSC को नहीं चुनते। तो हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि आप जिसमें थे, आप भी तो बिहार से थे, तो आपने आपकी इंग्लिश कैसे थी और आप इंग्लिश की तैयारी कैसे करते थे?
बिल्कुल मैं बिहार से ही था और मेरी भी अंग्रेजी शुरू से इतनी ही अच्छी रही है। बस एक इसी से समझिए कि मेरी अंग्रेजी कितनी अच्छी रही कि मुझे टूलेट और टॉयलेट का डिफरेंस नहीं पता था। मैं कभी-कभी कंफ्यूज हो जाता था कि भाई ये टूलेट जो नीचे था, मतलब टॉयलेट जो नीचे था, आज वो ऊपर कैसे चला गया। कहीं जाता था वो सेकंड फ्लोर पे टूलेट, कहीं जाओ तो थर्ड फ्लोर पे टूलेट, और कहीं जाओ तो ग्राउंड फ्लोर, भाई ये कैसे हो सकता है। तो मेरा इंग्लिश इतना अच्छा था कि टूलेट टॉयलेट का डिफरेंस तो छोड़ दीजिए, मेरा जब SSC में सिलेक्शन हुआ था तो उसमें लिखा था you are qualified for skill test 2006 के एलडीसी में। तो मुझे वो अंग्रेजी भी नहीं समझ में आ रहा था कि मैं मेंस क्वालिफाई कर गया हूँ और मुझे स्किल टेस्ट टाइपिंग देना है। तो मेरा अंग्रेजी उस समय का अच्छा था, आप सोच सकते हैं। और सबसे ज़्यादा टीचर मैंने आज तक अपने लाइफ में किसी चीज़ के लिए ज्वाइन किया है तो वो इंग्लिश के लिए। लगभग सात टीचर से मैं पढ़ा हूँ और मुझे किसी ने नहीं पढ़ाया, मतलब कोई मुझे पढ़ा नहीं पाया, सॉरी, कोई मुझे पढ़ा नहीं पाया। और जब मैं खुद, जब मैं, जैसा मैंने बताया कि मैं दिल्ली मेट्रो ज्वाइन किया, तो दिल्ली मेट्रो ज्वाइन करने से पहले उसके एग्ज़ाम में एक सौ बीस क्वेश्चन आई थिंक मुझे जहाँ तक याद आ रहा है पूछा गया था, 2007 में एग्ज़ाम हुआ था तो उसमें 120 क्वेश्चन पूछा गया था और 116 पद थे। मैं 120 में से 40 अंग्रेजी पूछा गया था, मैं 40 अंग्रेजी बिल्कुल छोड़ करके 80 के 80 क्वेश्चन मार के आया था। वो सारा संजोग था कि मैं तैयारी कर रहा था, वो आ गया था। उस समय मैं आशीर्वाद से भी जुड़ा हुआ था, सारे क्वेश्चन लगभग आए थे। और मुझे लग रहा है कि मैं 80 में बिल्कुल मेरा स्कोर रहा होगा तो 75 78 रहा होगा, सारा लगभग सही था लग रहा था मुझे। और अंग्रेजी बिल्कुल, फिर भी मेरा सिलेक्शन हुआ। तो अंग्रेजी मेरा स्टार्टिंग से आप समझ ही चुके हैं कि अंग्रेजी कितना अच्छा था हमारा। लेकिन बट अंग्रेजी सीखने का मतलब मुझे शौक़ तो डर तो मुझे भी था। अंग्रेजी मुझे दिल्ली मेट्रो ने सिखाया। मैं पर्सनल अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। वहाँ पे लोग अंग्रेजी आसानी से बोलते हैं और अंग्रेजी इस तरह से मतलब कोई भी आते थे तो अंग्रेजी में सवाल करते थे, और जबकि मैं उसका जवाब जानता था, जो मेरा कार्य था वो मैं जानता था, फिर भी मुझे हिंदी में बोलना क्योंकि मुझे अंग्रेजी नहीं आती थी। फिर मुझे दो तीन महीनों के बाद लगा कि ये मुझे आत्मग्लानि की, क्योंकि जो यदि अंग्रेजी में आपसे बात करता है वो आपसे एक्सपेक्ट करता है कि आप रिप्लाई भी अंग्रेजी में करेंगे। इसकी वजह से कई बार हमारी पहचान मतलब टिपिकल बिहारी के रूप में होने लगी। वो समझ जाते थे कि मैं बिहार का ही हूँ हमारे लैंग्वेज से, और मैं हिंदी में जवाब देता था। तो फिर मैंने मतलब कभी मतलब आत्मचिंतन किया कि भाई क्या मतलब मेरे साथ, मुझे बहुत एम्बेरसिंग फील होता था। फिर मैंने पाँच लाइन का सेंटेंस बना लिया था कि अब कोई भी मेरे से पूछेगा, लगभग कॉमन क्वेश्चंस होते थे, बना लिया था कि कोई हिंदी में भी पूछेगा तो मैं अंग्रेजी में, और वही हुआ भी, जो हिंदी में भी पूछता था वो अंग्रेजी में बोलना शुरू। और पहले ही दिन से दिल्ली मेट्रो जैसे ही ज्वाइन किया तो मतलब इसी घटना के बाद से मैं इंग्लिश न्यूज़पेपर लेना शुरू कर दिया। और उससे प्रत्येक दिन मतलब ये डेली का रूटीन था हमारा कि दस वर्ड निकालता था, दस नए वर्ड, चाहे उस दस नए वर्ड को निकालने में जो टाइम लग जाए मुझे, और उस नए वर्ड को इंग्लिश के डिक्शनरी से, इंग्लिश टू इंग्लिश के डिक्शनरी से उसको लिखता था और उसको सेंटेंस फ्रेम करता था। तो ये ग्रेजुअली मेरे अंदर जो है ना बढ़ता बढ़ता गया, जो मैं SSC कभी सोच नहीं सकता था, एसबीआई कभी सोच नहीं सकता था। मेरा चयन एसबीआई में भी हुआ क्लर्क में दो बार, और SSC में तीन बार हमारा हुआ, 2010 के SSC में भी हुआ, 2008 के SSC में भी हुआ, और सीएचएसएल में भी हुआ। तो आप सोच सकते हैं कि बिना इंग्लिश के आप SSC तो सोच भी नहीं सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि मैंने क्या किया। और ये फोबिया तो है, इसलिए ऐसा नहीं सोचिए। और दूसरी बात, लोग सोचते हैं कि जो अंग्रेजी अच्छा बोलता है वो अंग्रेजी अच्छा लिखता भी होगा या अच्छा अंग्रेजी का नॉलेज भी होगा। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। अंग्रेजी लिखना और अंग्रेजी बोलना दोनों दो बात होता है। तो हम लोग जिस फील्ड में या जो तैयारी कर रहे हैं उसमें अंग्रेजी को लिखना, अंग्रेजी को जानना अच्छी बात है। तो इस तरह से मेरी जर्नी अंग्रेजी के उस टूलेट और टॉयलेट से यहाँ तक पहुँचा है कि आज मैं इस आपके सामने बैठा हूँ।
बिल्कुल आपने सही कहा और इंग्लिश के फ़ोबिया को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी होगा अगर आप SSC में आते हैं, क्योंकि इंग्लिश जो है वो प्रधान विषय माना जाता है आप SSC की दुनिया में अगर आप आते हैं। इसी के साथ समान जो है ओहदा रखने वाला, समान क्षमता रखने वाला, समान प्रधानता रखने वाला एक सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स।
जो कि SSC के छात्रों के लिए बहुत अनिवार्य होता है, पूरे एग्ज़ाम में लगभग ढाई सौ नंबर का होता है। तो इंग्लिश के साथ हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे सर कि मैथमेटिक्स की तैयारी कैसे की जाए, और ख़ासकर बहुत सारे छात्रों का ये सवाल था कि एडवांस मैथ को लेकर कैसे पढ़ा जाए, एडवांस मैथ को कि बेहतर तैयारी हो सके सर।
मैथ की जर्नी में थोड़ा और पीछे आपको ले जाऊँगा। जब मैं स्कूलिंग टाइम में था, मेरा जो सबसे कम स्कोर आया था वो मैथ में आया था। मुझे छः नंबर मिले थे नाइन्थ क्लास में, छः नंबर मिले थे और मेरा मैथ बिल्कुल पुअर रहा है। मुझे ए प्लस बी का होल स्क्वायर भी नहीं पता था। बस ये सेट बनाते बनाते, और जब सेट बनाने के दौरान मुझे कोई क्वेश्चन लगता था कि पहले तो मैं Railway का तैयारी, उसमें SSC आती नहीं थी, तो उसमें थोड़ा मैथ का लेवल SSC के बनस्पत आसान होता है। तो उस दौरान सेट बनाने के दौरान मेरा अर्थमेटिक ठीक हो गया। उसके बाद जब मैं SSC के फील्ड में आया तो एडवांस मैथ I think 2013 के SSC से शायद आया है, उसके पहले नहीं था।
जी, तेरे
तो एडवांस मैथ का तो मैं, मैं, मैं बहुत अच्छा आपको नहीं बता पाऊँगा, लेकिन उसके अलावे जो मैथ अर्थमेटिक और मेंसुरेशन वगैरह होते हैं, तो मेंसुरेशन के लिए मैंने एक बड़ा सा एक पेपर में कुछ फार्मूलाज जो है वो लिख करके सामने रखता था, जिस रूम में भी मैं स्टडी करता था। और मैथ बिल्कुल मेरा प्रैक्टिस से ही जो मैथ मेरा छूटता था तो उस मैथ को या उस टाइप के मैथ को सॉल्व करता था और एक डायरी में रखता था कि जो मैथ मुझे थोड़ा यूनिक लगता था कि जो थोड़ा स्टैंडर्ड मैथ, तो उसको उस डायरी उसे मैं डायरी में डिस्क्राइब रूप से बना के रखता था और एग्जाम से कुछ दिन पहले मैं उस डायरी को एक बार ज़रूर देख के जाता था। कुछ अलग टाइप का होता क्या है कि मतलब वो हर चैप्टर का ना है, दो तीन क्वेश्चन ऐसा होता है जो बिल्कुल खास होता है, यदि आप वो बना रहे हैं तो बाकी बेसिक तो बन ही जाएंगे। तो मेरा स्टडी ये रहता था कि हर चैप्टर का कुछ कुछ क्वेश्चन जो सेट बनाने के दौरान मुझे मिलता था, मैं उसे नोट डाउन करके और उसका डिस्क्राइब करके रखता था। क्योंकि 2008 में शायद आप लोग को पता होना चाहिए, 2008 तक डिस्क्रिप्टिव होता था, मैंने वो एग्जाम भी दिया था, उससे में मेरा मुंबई में चयन हुआ था, तो उसमें डिस्क्रिप्टिव होता था, तो हम लोग वो भी देखे हैं, फिर ऑब्जेक्टिव भी देखे हैं जब ऑब्जेक्टिव हुआ है। तो मेरा स्ट्रेटजी यही था। तो इस तरह से मैंने अपने मैथ को सुधार किया।
सर फाइनली हम यही हम हमको जहाँ तक समझ में आया है, हमने जो समझा कि प्रैक्टिस करते रहनी चाहिए किसी भी चीज़ की। कोई भी चीज़ इतना भी डिफ़िकल्ट नहीं होता है कि वो आपसे बड़ा हो जाए या कोई भी विषय आपसे बड़ा नहीं हो सकता है। आपको बस मेहनत करने की आवश्यकता है। हर चीज़ आसा हर चीज़ें आसान हो सकती है। तो आज हम लोगों ने सर से बहुत चीज़ सीखा। सर आपसे एक बार अंतिम में कुछ गुजारिश है कि आप अपने तरफ से अगर छात्रों को कुछ कहना चाहें तो आप कह सकते हैं।
अपने तरफ से एक छोटा सा मतलब रिक्वेस्ट कहिए या फिर एक सजेशन कहिए, एक बड़े भाई या फिर कंप्यूटर होने के नाते मैं ये कहूँगा कि आसानी से निराश मत होइए और आसानी से मत छोड़िए। आज नहीं तो कल होना ही होना है जॉब। और मैंने जो एक मूल मंत्र बताया जो मैंने अपने लाइफ में इसे अपनाया था, वो है सेट प्रैक्टिस। वो आप खूब कीजिए। आप कितना भी पढ़ते हो, यदि आप अपना सेल्फ असेसमेंट नहीं कर रहे हैं तो ये अपने आप नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। आखिर कैसे पता चलेगा कि आप तैयारी किस लेवल का हो गया है आपका।
एक छोटी सी वाक्या को मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, आप लोग आशीर्वाद से जुड़े हुए हैं। ये बात 2006 की है। मैं भी आशीर्वाद में जुड़ना चाहता था, आज की तरह आसान नहीं था। तो हमारे एक मित्र थे जो आशीर्वाद से जुड़े हुए थे, मैं उन्हें काफ़ी अप्रोच करता था कि भाई मुझे भी आशीर्वाद ले चलो, मुझे भी ले चलो। वो कहते नहीं नहीं नहीं, वहाँ पर काफ़ी अच्छे अच्छे लोग जाते हैं, तुम्हारा, तुमको ले जाना उचित नहीं है वहाँ पे। तो काफ़ी दिनों के बाद वो मुझे लेके आए और मैं आते ही टॉप कर गया। आप सोच सकते हैं, लेकिन नीचे से टॉप किया था। जैसा कि आशीर्वाद में पैटर्न है कि नीचे से बताया जाता है यदि, और जहाँ तक मुझे याद है उस दिन 45 लड़के, 45 लड़के आए थे और मैं टॉप था, नीचे से सबसे पहला नाम मेरा ही था। और 2006 के दौरान लगभग एक साल जब मैं आशीर्वाद से जुड़ा रहा, मैं वहाँ पे एक दिन टॉप कर गया था। उस दिन मैं, इस दिन मैं ऊपर से टॉप किया हूँ, इस पर नीचे से टॉप नहीं किया हूँ। तो आप ये देखिए कि मैंने उस लाइफ को जिया है और शायद मुझे आशीर्वाद में कोई लड़का ऐसा नहीं मिलता है, मिला अभी तक, जब भी मैं आता हूँ रूबरू होता हूँ, कि जिसने दोनों साइड से टॉप किया हो। तो ये निराश होने वाली बात ही नहीं। यदि मैं जिस दिन नीचे से टॉप हो उस दिन निराश होकर छोड़ दिया होता तो आप सोच सकते हैं कि मैं कभी आशीर्वाद में टॉप होता, आज मैं आपके सामने नहीं होता। तो इस चीज़ को, इस जर्नी को फील कीजिए और इन्जॉय कीजिए। हम लोग भी इंजॉय कर, हम लोग बॉदरिंग इसको कभी नहीं लेते थे, इंतज़ार करते थे कि सेट देना है, आशीर्वाद में जाना है। और ये बहुत मायने नहीं रखता है कि आप टॉप हुए तभी, हो सकता है रिजल्ट आपका टॉप ट्वेंटी में आते आते ही हो जाए। बस कंटिन्यूटी बनाए रखिए, कब आप क्लिक कर जाएंगे। बस इसी के साथ एक छोटा सा स्टोरी था जो मैंने आपके साथ शेयर किया और बहुत जीवंत स्टोरी था। इसी के साथ मैं अपने शब्दों को विराम देना चाहूँगा।
तो आज हमने पवन भैया से बात कर बहुत चीज़ सीखा और हमें लगता है कि आप सभी देखने वाले देखने वालों ने भी बहुत चीज़ों को समझा होगा, सीखा होगा, बहुत सारे रास्ते आपको दिखे होंगे, आपके बहुत सारे सवाल के जवाब मिल मिल गए होंगे। तो ऐसे ही जुड़े रहिए हमारे साथ और हमारे इस खास एपिसोड आशीर्वाद मंत्रा सफलता की एक श्रृंखला में हम फिर अगले हफ्ते आपसे मुलाकात करेंगे एक नए मेहमान के साथ और उनसे भी जानेंगे कई सफलता के नए मूल मंत्र को। धन्यवाद।